जय हिंद दोस्तों, जय महाकाल। मैं आपका दोस्त Balveer Singh, स्वागत है आपका Kshatriya pranayam के अगले वीडियो में। दोस्तों आज एक हमारे एक सब्सक्राइबर है जो हमसे काफ़ी समय से जुड़े हुए हैं। इससे पहले भी उन्होंने हमें लगभग तीन से चार महीने पहले कांटेक्ट किया था। <clears throat> उनका कुछ सवाल है जो मैं क्लियर करने का प्रयत्न करूंगा। मैं सीधे सीधे नाम नहीं लूंगा किसी का भी, लेकिन और हमारे सब्सक्राइबर की भी ये प्रार्थना है हमसे कि हम उनका नाम, उनका नंबर और उनके बारे में ज़्यादा जानकारी ना दें, क्योंकि जो आज का विषय है उससे वहाँ के आ, उनका जो वातावरण है वहाँ पर ख़राब हो सकता। वातावरण यानी उनके साथ जो लोग जुड़े हुए हैं कुछ दूसरे संस्था से, वहाँ पर कुछ डिस्टर्ब कर सकते, तो उनके बारे में रिवील मैं कुछ भी नहीं कर सकूँगा, <clears throat> लेकिन उनके सवालों के जवाब मैं देने का पूरा पूरा प्रयत्न करूँगा। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। उनका पहला सवाल था सीधा सीधा rammurti dand के ऊपर। <clears throat> जब उन्होंने हमें तीन महीने पहले कॉल किया था तब उन्होंने हमसे पूछा था कि rammurti dand से बेहतर आपका आप अर्धचंद्र दंड बोलकर बता रहे आप। मैं बोला हाँ बिल्कुल सही बात है, क्योंकि अर्धचंद्र दंड का एक छोटा सा हिस्सा है rammurti dand. उन्होंने हमसे पूछा कि rammurti dand का नाम पड़ा कैसा है, इसका इतिहास क्या है। मैं बोला देखो जो rammurti dand के नाम से प्रचलित है अभी इंटरनेट के ऊपर, तो वो सर्प दंड लगाने के बाद में रिवर्स आते हैं, जो कि बहुत ही कॉमन चीज़ है। उनसे उनको शक्ति मिली, ये हुआ वो हुआ ऐसा वैसा बोलकर मैं बताए। वो बोले पाँच हज़ार किलो का हाथी अपने छाते पे रखते थे उन्होंने, प्रोफेसर राममूर्ति। देख मैं बोला कि मैं वो टाइम पे नहीं था, ठीक है, और हाथी इतना बुद्धिमान जीव है, उसको जो सिखाए वो एक बार सीखने के बाद में लाइफ में कभी भी, यानी सबसे ज़्यादा मेमोरी फास्ट अगर किसी जानवर की है तो वो हाथी की है। एक बार जो चीज़ देख लिया उन्हें तो दोबारा बार वो भूलता नहीं, ठीक है। राममूर्ति जी की मैं भी इज्जत करता हूँ, वो भारतीय पहलवान थे, शक्ति का भंडार था उनके अंदर भी। लेकिन मैं जो बताया मेरा अभ्यास जो प्राचीन समय से है अर्धचंद्र दंड, जिसमें वृश्चिक दंड भी आ रहा, जिससे आपको शक्ति की महान ऊर्जा मिलेंगी। और मैं उनको ये बात बोला कि देखो ये अपनी अपनी पर्सनल सोच है। वो हमसे पूछे कि वो छोड़ के हम ये क्यों करना, मला देखो ये मेरे को नॉलेज है, मैं ये नॉलेज मेरा शेयर करा, मैं आपके ऊपर ये ज़बरदस्ती थोप रहा हूँ नहीं कि यही अभ्यास आपको करना है, राममूर्ति को भूल जाना है। मैं सिर्फ बताया अर्धचंद्र दंड का एक छोटा सा हिस्सा rammurti dand. तो उन्होंने कई सारे महीनों से लगे हुए थे कि अभ्यास के ऊपर, जो मैं उनको बताया था, जो अपने देसी अभ्यास के अंदर आता अर्धचंद्र दंड और वृश्चिक दंड, वो बताया नहीं का उनको प्र, प्र, प्रयास किया अच्छे से, जिसे उन्होंने तीन से चार महीने लगातार करने के बाद में हमें कांटेक्ट किया। कांटेक्ट करने के बाद में वो बहुत खुश है, उनको रिजल्ट ज़्यादा आया। साथ ही साथ बात ही बात में निकला कि कुछ एक फारसी व्यायाम बोल के अभी एक नया शुरू हुआ, फारसी योग, जिसके अंदर एकदम स्लो मोशन से करना है आपको हर अभ्यास। तो मैं बोला ये तो एकदम विपरीत बात है, इसीलिए उनका कुछ वीडियोस में देखा, देखने के बाद में मैं ये लगा कि ये सबसे पहले तो हर चीज़ के लिए स्पीड रहना ज़रूरी है। एक हद तक कई सारे वीडियोस में वो लोगों का उदाहरण था कि कछुआ एक मिनट में पाँच बार सांस लेता, छः बार सांस लेता, यानी आप एक दंड लगा रहे तो जिसके लिए आप पाँच मिनट का आपको समय लेना है, पाँच मिनट का समय लीजिए, दस मिनट का समय लीजिए, लेकिन ऐसे ऐसे करिए उसको। तो थोड़ा इस विषय के ऊपर मैं आज बोलना चाहूँगा। सबसे पहले उनके कई सारे वीडियोस में शक्ति का प्रदर्शन है, गदाभ्यास है। जिस तरह से अपन गदा अभ्यास करते हैं वो, वो अभ्यास 99% अपने से मिलता जुलता है, ठीक है। मुदगर का अभ्यास है, उसके अंदर आपका स्लो मोशन कहाँ गया? स्लो मोशन स्पीड आप भी अपना रहे। उनके कई सारे शिष्य हैं जो कि ईंट तोड़ रहे और अपने हाथों पे एक लोहे की शीक लपेट रहे। शीक लपेटना बड़ी बात नहीं है महाशय जी, आप एक लंबी सी शीक ले रहे, उसको कोई भी बेंड कर ले सकता आराम से, बड़ी बात नहीं है। और आप जब ईंट ले रहे, आपके शिष्य लोग जब ईंट लेके तोड़ रहे तो कैसा, तो आपके शिष्यगण जो ईंट तोड़ रहे, दीवारों पे पंचेस मार रहे, तो इसके अंदर मेरे को तो फारसी अभ्यास जैसे कि आप बताते slow motion slow motion slow motion ईंट मार रहे के तोड़ रहे वो लोग एक झटके में दो से तीन सेकंड भर में दीवारों पे पंचेस मार रहे, वो भी सेकंड भर में एक एक पंच जा रहा, ठीक है। जब आपके शिष्य लोग ईंट तोड़ रहे, ईंट तोड़ने से पहले यहाँ पर और यहाँ पर गैप लेकर बीच में ईंट लगा रहे, जिससे ग्रेविटी नीचे की ओर जाती, ईंट तोड़ना आसान रहता। अगर वही ईंट को आप बिना सपोर्ट के हटा के एक सपाट जगह पर रखकर तोड़ के बताइए, नहीं टूटेगा। और पतली सी रॉड लेकर मोड़ना कोई बड़ी चीज़ नहीं है। तुम पे अपनी एक शीक लेके लपेट ले रहे, वो भी कोई बड़ी बात नहीं है। लंबी चीज़ लेके आप हाथों पे मोड़ रहे, अगर वही लंबी चीज़ को आप छोटे में छोटे ऐसे शीक में ले रहे, यानी उतनी बड़ी शीक को आप हाथों पे मोड़ रहे ना, यानी एक पाँच छः फीट की शीक को आप हाथ पे लपेट रहे, उतनी बड़ी ज़रूरत नहीं है। सिर्फ और सिर्फ एक छः इंच की शीक लीजिए, उसके ऊपर आप एक अंगूठी बनाकर बता दीजिए, यानी तीन से चार इंच की एक, यानी इतनी सी शीक लीजिए, कलाई पे नहीं, कलाई तो बहुत बड़ी है, आपकी उंगली, ये छोटी सी उंगली जो है इसके ऊपर लपेट के बता दीजिए, ठीक है। तब आपका फारसी व्यायाम, फारसी योग जो भी है वो सिद्ध रहेगा। लोगों के अंदर एक भ्रांति मत पहुंचाइए। देखिए, जब बजरंगबली भी संजीवनी बुटली लाने गए थे तो यहाँ से उनको, यानी रामेश्वरम से उनको जाना था हिमालय की चोटियों में, और रातों सूर्य उदय से पहले आना था। सूर्योदय से पहले जब तक बूटी नहीं आती थी तो लक्ष्मण जी के प्राण नहीं बच सकते। यहाँ पर स्पीड मैटर करता है।
जो ताकत का आपका प्रदर्शन आप दिखाने की कोशिश कर रहे हो, वो ताकत का प्रदर्शन के लिए भी स्पीड होना पड़ता। प्रदर्शन आप लोगों को करना है करिए, लेकिन लोगों में कम से कम गलत भ्रांति तो मत पहुंचाइए कि एक मिनट पाँच मिनट में एक डंड लगाना है आपको। डंड लगाने का सही तरीका बताइए। आप मेरे चाहे तो वीडियोस देखे, मैं बताया आपको अभ्यास कैसे किया जाता है, डंड कैसे लगाते हैं, बैठक कैसा लगाते हैं, ठीक है ना। श्वासों के ऊपर ध्यान देते हुए जब नीचे जा रहे तब श्वास कैसा लेना, तब ऊपर आ रहे तब श्वास कैसा करना, कुंभक के बारे में मैं कई सारी जानकारी दिया। इसको आप अपनाने की कोशिश पे आते हैं। थोड़ी बहुत स्पीड रहना भी जरूरी है दोस्तों, जैसे कि श्वास ले रहे श्वास छोड़ रहे, उसके ऊपर आपको ध्यान देना है। एक सांस में एक ही अभ्यास, नीचे जाते वक्त का अभ्यास का स्वरूप अलग रहेगा, ऊपर आते वक्त स्वरूप रहेगा, भीतरी कुंभक और बाहर कुंभक, ये चार चीजें करने के बाद ही आपका एक अभ्यास रहेगा। तो आपकी एक श्वास में एक अभ्यास Kshatriya pranayam में। अब आप उसको 10 मिनट का एक लगाइए, 20 मिनट का एक लगाइए। सोचिए कि अगर कोई देश का दुश्मन अगर कल के दिन अपने पे हावी हो रहा तो उसको पंच के अपन ऐसा मारेंगे कि रपाटे से उसको एक धुमा के देंगे। आपका मजल जब डैमेज होगा तभी उन्हें अच्छे से रिपेयर होगा, पहले से ज्यादा उसके अंदर स्ट्रेंथ आएगा। यानी जो मजल अपन का जो अभ्यास अपन कर रहे हैं, शुरुआत में कई सारे लोगों को एक हफ्ते तक दर्द नहीं जाता क्योंकि उसके अंदर मजल डैमेज होता उनका। उसके बाद ही जब वो टूटते रहता, टूटने के बाद जैसे जैसे वो रिपेयर होते जाता उसके बाद में उसके अंदर पहले से ज़्यादा मजबूती आती। और एक बात से नाराज़ हूँ दोस्तों मैं, you know अपने धर्म के ऊपर भी कुछ अनाप शनाप बकरे, कई सारे वीडियोस में देखा इनके मैं अनाप शनाप अनाप शनाप कुछ लगा रहे। तो खैर मेरा आपको रिक्वेस्ट एक ही है कि हमारे देवी देवताओं के बारे में आप बोलना छोड़ दीजिए और जो आप सिखा रहे सनातन धर्म को प्रमोट करिए, नहीं बोलकर नहीं, लेकिन हम महाकाल के दीवाने हैं, भगवान बजरंगबली के भक्त हैं, भगवान राम की आराधना करते हैं। इनके ऊपर अगर आप कुछ बोल रहे तो हम लोगों को सही नहीं होगा, ठीक है। तो ये कुछ भ्रांतियां थी दोस्तों। यहाँ पर जो युवाएं को मालूम नहीं कि सही प्रकार क्या है, अभ्यास क्या है, योग क्या है, व्यायाम क्या है, प्राणायाम क्या है, Kshatriya pranayam क्या है, देख सकते हो लोग। यहाँ पर कुंभक नहीं है आपको, जो ये फारसी व्यायाम बता रहे या फारसी योग जो बता रहे उसके अंदर ना ही तो कुंभक है, ना ही तो भीतरी कुंभक, ना ही तो बाहरी कुंभक का सही तरीका क्या है यहाँ पर नॉलेज नहीं है। कछुआ आता, इनके अल्फाज है, कुछ वीडियो में सुना था इनके कुछ प्लेलिस्ट में, कछुआ आता एक मिनट में 5 बार सांस लेता, 200 साल जिंदा रहता। कछुआ आता एक मिनट में 5 बार लेता सांस, 10 बार लेता है, कितनी भी बार लेता, नहीं लेता। लेने के बाद उन्हें जाके रहता है पानी में, जब उसको पानी में जाना है तो उन्हें तीर के जाएगा।
ऊपर आना है तो सांस लेने के भी उसको तीर के आना है। कुंभक लगाने के बाद में उन्हें अपने हाथ पर चला रहा, कछुए का उदाहरण गलत है। और ऐसे इससे झुकना है, बस आपको दंड लगाते वक्त झुकना है, बैठक लगाते वक्त झुकना है। जब भी आपको सिखाना है तो मुदगर और गधे के अभ्यास के अंदर भी आप वैसी बताना था, ऐसे से मुदगर लेके घुमाइए इतने इतने बार। होता आपसे नहीं होता, नहीं कोई आपके शिष्य से होता। बता दीजिए आपके जो शिष्य अपने हाथ पर कलाई के, हाथ के ऊपर लोहे की शीख लेके जो मोटर है उनको बताइए, एक बीस किलो का मुदगर उठा के उसको फारसी योग में ऐसे ऐसे से ऐसे से ऐसे से लेकर आके ऐसा करिए बोल के बोलिए, होगा क्या? नहीं होगा। तो मैं मेरे सब्सक्राइबर के कुछ डाउट क्लियर करना चाह रहा था, जो कि मैं शायद करने का प्रयत्न किया और बुरा मुझे इस बात का लगा कि हमारे देवी देवताओं के ऊपर कुछ सनातन धर्म के लोग ही सवाल उठा रहे हैं। हम चाहते हैं कि देश में कोई भी कमज़ोर नहीं रहना, हर कोई ताकतवर बलवान रहना, हर कोई पहलवान रहना। शोपटप की चीज़ों को आप छोड़ दीजिए। जब आप Kshatriya pranayam का अभ्यास करेंगे तो आपके अंदर एक ऊर्जा का लहर, ऊर्जा की लहर आपके अंदर दौड़ेंगी। यह हमारी कामना है। बहुत जल्दी मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, जय महाकाल।